दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ, अगर आपने फेरो पे एप्लीकेशन से पे लेटर से इसकी लिमिट को आपने बैंक में ट्रांसफ़र कर लिया है और आपने उसका पैसा टाइम से पेमेंट नहीं कर पाई, उसमें पेनल्टी वगैरह जुड़ गई है, चार्जेस जुड़ गया है, तो कैसे आप चार्जेस को हटवा सकते हैं, उसका सही तरीका क्या है? क्योंकि जो है आप एजेंट आपके पास फ़ोन करेंगे कि यहाँ से पेनल्टी हट जाएगी, लेकिन वो पेनल्टी हटती नहीं है, वहीं पर शो होती रहती। देखिए सही तरीका क्या है मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पर हमने हमारी जो पाँच हज़ार की लिमिट हुई थी, तो पाँच हज़ार से इस लिमिट को मैंने बैंक में ट्रांसफ़र कर लिया था। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने जो लिमिट निकाली थी वो यहाँ पर पाँच जुलाई को निकाली थी। उसके बाद इसकी मैंने पेमेंट ही नहीं करी, यहाँ पर तीन से चार महीने हो गए। उसके बाद देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने जो पेमेंट करी है, तो जो मुझे रिटर्न करना था वही मैंने रिटर्न किया, कोई भी एक्स्ट्रा पेनल्टी वगैरह यहाँ पर हमने नहीं दिए, क्योंकि एक महीने के बाद जब आप पेमेंट करने जाएंगे तो दो सौ पचानवे रुपये एक्स्ट्रा ये लोग लेते हैं, तो वही मैंने किया। लेकिन हमारा जो हो गया था वो यहाँ पर जाकर के करीब करीब नौ हज़ार रुपया हो गए थे। और किस तरह से हमने इसको जो है रिमूव करवाया पेनल्टी को, और यहाँ पर जो है जीरो का यहाँ पर इस तरह का स्टेटमेंट जीरो हो गया, कुछ टाइम तक दिखाता रहा। पेनल्टी कैसे हटवा सकते हैं, जब इनके एजेंट का कॉल आपके पास दिन भर कॉल तो आते ही हैं, तो आपको स्टार्टिंग में तो ये लोग नहीं हटाएंगे, लेकिन जब दो महीने तीन महीने हो जाएंगे उसके बाद इनके एजेंट का कॉल आएगा तो आप इनसे बात करें पेनल्टी हटाने के लिए। अब देखिए पेनल्टी हटाने के लिए इनका एजेंट बोल देगा हाँ हट जाएगा पेनल्टी, आप पेमेंट कर दीजिए, उतना ही पेमेंट कर दीजिए, लेकिन पेनल्टी हटेगी नहीं, वो शो होती रहेगी। इसके सही तरीका क्या है, इसके लिए आपको प्रॉपर एक जो है या तो व्हाट्सएप पर आप उसकी चैट ले सकते हैं, या फिर सही तरीका ये है कि आप इनसे मेल करवा लें। जैसे कि आप बोलें कि आप जो है मेरे ईमेल रजिस्टर ईमेल आईडी पर एक मेल भेज दें, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर फेरो पे रीपेमेंट, तो यहाँ पर जो है आप मेल में क्या अटैच होना चाहिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका लोगो होना चाहिए, फेरो फेरो का लोगो लगा हुआ है। इसके बाद यहाँ पर जो है इसमें जो मेल भेजें उसमें पूरी तरह से आपका नाम मेंशन होना चाहिए। और यहाँ पर देख सकते हैं कि इन्होंने लिखा हुआ है कि आप यहाँ पे पेमेंट कर दें, जो पेनल चार्ज है यहाँ पर जो है amount only without penal charge काली क्लियर योर ड्यूज, ठीक है। तो बिना जो है पेनल्टी चार्ज के हम पेमेंट कर देंगे। उसके बाद जो है यहाँ से हमारा पूरा यहाँ पे जितना पेनल्टी है वो रिमूव हो जाएगी। अब यहाँ पे होने के बाद आपको क्या करना है, पेमेंट करने के बाद यानी कि लोग बताएंगे, यहाँ पे लिंक पे क्लिक करेंगे तो अमाउंट आ जाएगा, यानी कि जो आपने यूज की होगी लिमिट उससे सौ पचास रुपये एक्स्ट्रा लोग करवाते हैं। तो उसके बाद यहाँ से आप जो पेमेंट कर देंगे उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आप लिख के I had paid amount please remove pending penalty, इस तरह से लिख के आपको आपने पेमेंट की है, देखिए यहाँ पे आप पेमेंट कर दी है, वो यहाँ पे आपको अटैच करके सेंड कर देना है। ये तरीका हो गया। और दूसरा तरीका यहाँ पर है, आप देखिए गूगल में जाके फेरो पे ईमेल लिख के यहाँ पे सर्च करेंगे तो कस्टमर केयर नंबर इस तरह का कुछ आ जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे तो इनका कस्टमर केयर का भी नंबर आपको यहाँ पर मिलेगा। साथ ही यहाँ पर आपको देखिए एक ऑप्शन देखने को मिलेगा राइट टू कस्टमर सपोर्ट, इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे ईमेल पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये सब ऑटोमेटिक यहाँ पर आपको आ जाएंगे। बस आपको यहाँ पे अपना इशू लिखना है कि मैंने यहाँ पे आप लिख देंगे कि मैंने जो इतने इतने का पेमेंट किया है, मेरी जो है बात हुई थी, और इस तरह से पूरा जो है आपको यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर जो आपको फेरो पे में डाला हुआ है, उसके बाद फुल नेम और रजिस्टर ईमेल, और यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट लगाना है। स्क्रीनशॉट कौन सा लगाना है? स्क्रीनशॉट एक तो आपका पेमेंट का लगा देना है और दूसरा जो आपको मेल जो है आया है एजेंट की तरफ से उसका भी स्क्रीनशॉट यहाँ पे लेकर के लगा देना है। दोनों लगा देंगे और सेंड कर देंगे तो वहाँ से भी जो रिप्लाई आ जाएगा और इस तरह से जल्दी प्रोसेस यहाँ पर हो जाएगा और एक से दो तीन दिन में आपकी जो जितने भी पेनल्टी यहाँ पे पेंडिंग दिखा रहा होगा वो आपकी रिमूव हो जाएंगे। हमारी जो यहाँ पर पेनल्टी शो हो रही थी वो चार से पाँच दिन में शायद यहाँ से हट गई थी, जीरो हो गया था। नहीं तो पेमेंट करने के बाद पाँच चार हज़ार रुपये करीब ऐसा कुछ यहाँ पे शो हो रहा था, तो वो हट गया फिर। तो इस तरह से आप रिमूव करा सकते हैं अपनी पेनल्टी को। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। धन्यवाद।